हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपको अपना यूट्यूब चैनल Bioment byte में। आज हम फिर से लेके आए हैं आपके लिए एक और न्यू वीडियो जिसका टॉपिक है morphology of flowering plants जो है उसके NCERT के एग्जाम्पल को आज हम डिस्कस करेंगे। NCERT EXEMPLER में किस प्रकार के morphology of flowering plant के क्वेश्चन दिए हुए हैं। इससे पहले हमने chapter number first the living world जो है और chapter number two biological classification और chapter number three plant kingdom और chapter number four animal kingdom की जो NCERT के एग्जाम्पल के जो एमसीक्यू हमने पहले ही उनकी वीडियो अपलोड कर दी है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज की वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है rearrange the following zones as seen in root in vertical section and choose the correct option. Question क्या पूछा है कि जो रूट का जो वर्टिकल सेक्शन जो होता है, वर्टिकल सेक्शन जो होता है उसके में जो जोन होते हैं उनको रीअरेंज करना है और करेक्ट ऑप्शन को अपन को चूज करना है। जो रूट जो होती है उसका जो वर्टिकल सेक्शन क्या होता है इस प्रकार से होता है। रैंडमली एक डायग्राम बना लेते हैं, इस प्रकार से होता है और ये होता है इसका रूट कैप। ये जो जोन होता है ये होता है रूट कैप वाला जोन, ये होता है रूट कैप वाला जोन। और इससे जस्ट ऊपर, जस्ट बिहाइंड इसके होता है मेरिस्टेमिक जोन, मेरिस्टेमिक जोन होता है। और मेरिस्टेमिक जोन के ऊपर होता है elongation zone, elongation zone, elongation zone होता है। और इनलोगेशन जोन के ऊपर होता है रूट हेयर, यहाँ होते हैं रूट हेयर, और रूट हेयर में ही पाया जाता है मैच्योरेशन जोन, मैच्योरेशन जोन पाया जाता है। तो इसको क्या है, जोन जो है इनको हमको क्या करना है, अरेंज करना है। लेकिन क्वेश्चन में ये नहीं दिया है कि हमको नीचे से ऊपर की ओर अरेंज करना है या ऊपर से नीचे की ओर अरेंज करना है। तो हमको खुद को देखना पड़ेगा कि इसमें ऑप्शन में किस प्रकार से ये अरेंज हुए हुए हैं। तो रूट कैप, रूट कैप वाला जोन किसमें, सी वाले से ही, यहाँ हम इसको सी लिख देते हैं। और जो मेरिस्टेमिक जोन किससे, मेरिस्टेमिक जोन है बी वाले से, यहाँ बी यहाँ हम लिख देते हैं।
और इनलोगेशन जोन किससे? इनलोगेशन जोन है ई वाले से। किससे? ई वाले से ये। और रूट हेयर वाला जोन है वो किससे? ए वाले से। और जो मैच्योरेशन जोन है वो किससे? डी वाले से। तो हमको ओनली ये देखना है कि जो ऑप्शन है उसमें ऊपर से नीचे वाला देखना है और नीचे से ऊपर वाला देखना है, बाकी को हम हटा देंगे। तो नी सबसे नीचे क्या है? सी, और सबसे ऊपर क्या है? डी। तो या तो वो वाला देखो जो डी से स्टार्ट है या वो वाला देखो जो सी से स्टार्ट है। तो सी से एक तो ए वाला स्टार्ट है और डी से एक सी वाला स्टार्ट है। तो बी और डी जो है ये ऑप्शन रॉन्ग हो जाएंगे। और अब देखते हैं ए और सी के बारे में। तो सी जो है, सी के बाद क्या आएगा? बी, बी के बाद आएगा ई, और ई के बाद आएगा ए, और ए के बाद क्या आएगा? डी। तो सी के बाद बी और बी के बाद ई और ई के बाद ए और ए के बाद डी। तो ये अरेंजमेंट जो है, ये अरेंजमेंट क्या है? बिल्कुल सही है। और देखते हैं सी वाला, सी के डी के बाद क्या आना चाहिए? ए आना चाहिए। तो और डी के बाद क्या आ रहा है यहाँ पर? ई। तो ये ऑप्शन क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए, सी बी ई और ए डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं इन जोन्स के बारे में। जो ये जोन्स जो होते हैं इनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रूट कैप जो जोन है इसके बारे में। रूट कैप जो जोन होता है ये मेरिस्टेमिक जोन, जो मेरिस्टेमिक जोन जो है उसके कवरिंग होती है, मेरिस्टेमिक जोन की कवरिंग होती है। और रूट कैप जोन से ऊपर होता है जोन ऑफ मेरिस्टेम, यानी इससे जस्ट बिहाइंड होता है जोन ऑफ मेरिस्टेम होता है, जो कि एक ग्रोइंग जोन होता है। इसको हम ग्रोइंग जोन भी कहते हैं। ग्रोइंग जोन इसमें इसलिए किसको ग्रोइंग जोन इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें जो मेरिस्टेमिक टिश्यू होते हैं वो कंटिन्यूसली, वो कंटिन्यूसली क्या है, डिवाइड, कंटिन्यूसली डिवाइड करके न्यू सेल को प्रोड्यूस करते हैं। क्या है कि न्यू सेल्स को प्रोड्यूस, न्यू सेल्स को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। तो इसलिए इसे ग्रोइंग जोन भी कहा जाता है। और ग्रोइंग जोन के ऊपर होता है जोन ऑफ इनलोगेशन। क्या होता है? जोन ऑफ इनलोगेशन होता है ग्रोइंग जोन के ऊपर। तो जोन ऑफ इनलोगेशन जो होता है इसमें जो न्यूली सेल्स जो बनती बनती जाती हैं वो वहाँ पे इकट्ठी होती जाती हैं, यानी एकत्रित होती जाती है। जो न्यूली सेल मेरिस्टेमिक टिश्यू से बन रही है वो यहाँ पर इकट्ठी होती जाती हैं। और ये जो सेल्स जो होती हैं जो यहाँ पर इकट्ठी होती जाती हैं ये अपना जो डिवाइडेशन की जो पावर है, पावर ऑफ डिवाइडेशन की जो डिवाइडेशन डिवाइड करने की जो पावर है वो क्या है, ये लूज करती जाती हैं। तो जोन ऑफ इलोंगेशन में क्या होता है कि न्यूली सेल यहाँ पर एकत्रित होती जाती हैं और, और जो न्यूली सेल्स जो हैं इनमें जो पावर ऑफ डिवीजन जो होता है वो लूज होता जाता है। और इसके बाद आता है जोन ऑफ इलोंगेशन के बाद आता है zone of root hair, in root hair वाला जोन आता है। और रूट हेयर वाला जोन रिप्रेजेंट करता है डिफरेंशिएशन को, ये रिप्रेजेंट करता है डिफरेंशिएशन को।
डिफ्रेंशिएशन को ये रिप्रेजेंट करता है। और रूट हेयर के, रूट हेयर में ही पाया जाता है मैच्योरेशन जोन, मैच्योरेशन जोन पाया जाता है। और मैच्योरेशन जोन में जो कोशिकाएँ जो होती हैं वो बल्क रूप में यानी एक झुंड के रूप में एकत्रित होती हैं और उसमें बाद में कोई भी चेंज नहीं आता है मैच्योरेशन जोन में। तो इस प्रकार हमने ये रूट के फाइव जोन देखे कि यह किस प्रकार से होते हैं। एक और बात इस जोनों के बारे में, जो ये रूट कैप जो होता है, रूट कैप के जस्ट ऊपर, रूट कैप के जस्ट ऊपर क्या पाया जाता है? मेरिस्टेमिक जोन, मेरिस्टेमिक जोन पाया जाता है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछे कि रूट में सबसे ज़्यादा ग्रोथ कहाँ पर होती है, आपसे पूछे कि रूट में सबसे ज़्यादा ग्रोथ कहाँ पर होती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा सब टर्मिनल, सब टर्मिनल पर। कहाँ पर होती है? सब टर्मिनल पर रूट में सबसे ज़्यादा ग्रोथ होती है, क्योंकि जो रूट कैप जो होता है इसमें मेरिस्टेमिक टिश्यू नहीं पाया जाता है, इसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती है। इसके जस्ट बिहाइंड मेरिस्टेमिक टिश्यू पाए जाते हैं, यानी जोन ऑफ मेरिस्टेम पाया जाता है जिसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ होती है और इसी को बोलते हैं जस्ट बिहाइंड द एपेक्स। जो हाईएस्ट ग्रोथ जो होती है रूट में वो कहाँ पर होती है? जस्ट बिहाइंड द एपेक्स होती है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, question number second. Question number second क्या है अपना? क्वेश्चन नंबर सेकंड है, in an inflorescence where flowers are borne laterally and acropetal succession, the position of youngest floral bud in the floral axis shall be. Question आपके पास क्या पूछा है कि एक इन्फ्लोरेसेंस है उसमें जो बोर्न होता है यानी फ्लावर का जो बोर्न है वो क्या है, लेटरल और एक्रोपेटल सक्सेशन का है। और क्वेश्चन क्या पूछा है, जो यंगेस्ट फ्लावर बड है वो कहाँ पर होगी। ऑप्शन आपके पास है प्रो, प्रोमैक्सिमल, प्रोमैक्सिमल मतलब पास में, और डिस्टल मतलब दूर, और इंटरकैलरी मतलब दो के बीच में, या एनीवेयर कहीं भी होगी। तो क्या क्या दे रखा है कि जो फ्लावर है वो क्या है, laterally flower laterally laterally borne है, और क्या है एक्रोपिटल सक्सेशन, क्या है एक्रोपिटल सक्सेशन है। एक्रोपिटल सक्सेशन का जो मीनिंग जो होता है, इसका जो अर्थ होता है, इसका अर्थ है कि जो यंगेस्ट फ्लावर बड है, youngest, youngest floral bud, youngest floral bud जो होती है वो होती है टू आर्ट्स, वो कहाँ पर होती है, towards growing point, growing point की ओर होती है। जो यंगेस्ट फ्लोरल बड है वो कहाँ पर होती है, टूवर्ड्स ग्रोइंग पॉइंट की ओर होती है। और जो ओल्डेस्ट बर्ड होती है वो होती है, ओल्डेस्ट बर्ड जो होती है वो कहाँ पर होती है, ओल्डेस्ट बड होती है, बड होती है टू आर्ट्स, टू आर्ट्स बॉटम, यानी कि नीचे की तरफ होती है, ग्रोइंग क्षेत्र की ओर ना होके कहाँ पर होती है, नीचे होती है। और जो ये एक्रोपिटल सक्सेशन है इसको हम इस प्रकार समझ सकते हैं, मतलब इस प्रकार होता है एक्रो-, एक्रोपिटल सक्सेशन कि ये, ये स्टेम है, ये जो है यहाँ से कोई बड निकली और यहाँ पे फ्लावर का निर्माण, मतलब कोई फ्लावर बन गया और इसके बाद यहाँ पर बना, देन यहाँ पे, देन यहाँ पे, इस प्रकार इसमें फ्लावर का निर्माण होता है, यानी एक्रो, एक्रोपिटल जो सक्सेशन है वह है इस प्रकार होता है। तो इसमें जो ये क्या है, ओल्डेस्ट, अ, फ्लावर है और ये क्या है, यंगेस्ट फ्लावर है, जो कि जो यंगेस्ट फ्लोरल बड से बना है। तो यंगेस्ट फ्लोरल बड यहाँ से कहाँ पर है, दूर है, यानी डिस्टल पे है, पास नहीं, प्रोमैक्सिमल बड नहीं, कहाँ पे है, दूर है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी, डिस्टल, क्योंकि जो यंगेस्ट फ्लोरल बड कहाँ पे है वो क्या है, यहाँ से दूर है, डिस्टल, डिस्टल है, दूरी पे है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या है, बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इस प्रकार के जो इन्फ्लोरेसेंस है उसको कहा जाता है, इस प्रकार के इन्फ्लोरेसेंस को कहा जाता है रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस, रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस कहा जाता है। इस प्रकार का जो इन्फ्लोरेसेंस यानी पुष्पक्रम जो होता है उसको क्या कहा जाता है, रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस कहा जाता है। और इन्फ्लोरेसेंस का अर्थ क्या होता है कि स्टेम पर, यानी जो ये स्टेम जो होता है ये इस पर फ्लावर का अरेंजमेंट को क्या कहा जाता है, इन्फ्लोरेसेंस कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी इसका, यानी डिस्टल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और, और कुछ बात करते हैं इन्फ्लोरेसेंस के बारे में। जो इन्फ्लोरेसेंस जो होता है वो टू प्रकार के होते हैं, एक, एक होता है रेसिमोज, NCERT में टू प्रकार के दिए हुए हैं, रेसिमोज और साइमोज इन्फ्लोरेसेंस, साइमोज इन्फ्लोरेसेंस होते हैं। तो रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस की करैक्टरिस्टिक ये सी है, क्वेश्चन में दी हुई। रेसिमोज क्या है, इसमें जो फ्लोरल बड़े वो क्या है, लेटरली ग्रो करती है और एक्रोपिटल सक्सेशन की होती है। एक्रोपिटल सक्सेशन को हम और भी नाम देते हैं, इसको एक्रोपिटल सक्सेशन को कहा जाता है सेंट्रीपिटल सक्सेशन। इसको और क्या नाम दिया गया है, सेंट्री, सेंट्रीपिटल सक्सेशन भी इसको कहा जाता है एक्रोपिटल सक्सेशन को। और साइमोज, साइमोज जो रेसी, साइमोज इन्फ्लोरेसेंस जो होता है इसमें जो फ्लोरल बड जो ग्रो करती है वो करती है बेसिपिटल सक्सेशन से, बेसिपिटल सक्सेशन।
बेसिपिटल सक्सेशन को हम कहा कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल सक्सेशन, सेंट्रीफ्यूगल भी इसको कहा जाता है, सेंट्रीफ्यूगल सक्सेशन भी बेसिपिटल सक्सेशन को कहा जाता है। और बेसिपिटल का जो मीनिंग जो होता है, इसका जो मीनिंग होता है, इसमें जो यंगेस्ट बर्ड जो होती है, इसमें यंगेस्ट, यंगेस्ट बर्ड जो होती है वो होती है बॉटम पर, यानी बेस में होती है, वो कहाँ होती है, बॉटम पर। और जो ओल्डेस्ट बर्ड जो होती है, यानी ओल्डेस्ट बर्ड से जो फ्लावर, ओल्डेस्ट बर्ड से जो फ्लावर निकलते हैं वो कहाँ होते हैं, वो कहाँ होते हैं, टॉप पर, यानी सबसे ऊपर होते हैं। तो और रेसिमोज में क्या था, जो यंगेस्ट जो फ्लावर थे यानी बढ़ती वो कहाँ थी, टॉप पर थी, दूर थी। और साइमोज में क्या, यंगेस्ट कहाँ पर, बॉटम पे यानी पास में है, यानी कि प्रोमैक्सिमल है। और ओल्डेस्ट कहाँ पे, इसमें टॉप में। यानी कि जो ये जो होता है साइमोज, साइमोज में इस प्रकार से होता है कि साइमोज जो है ये स्टेम हो गया, यहाँ से कोई बर्ड निकली यहाँ से इस प्रकार से, और यहाँ पे ये, यहाँ पे फ्लावर का निर्माण, फ्लावर बन गया किसी बर्ड से, और यहाँ पर भी फ्लावर बढ़ गया। और जो अब न्यू जो फ्लावर बनेंगे वो कहाँ बनेंगे, यहाँ से कोई बर्ड निकलेगी और यहाँ पर न्यू फ्लावर बनेंगे और यहाँ न्यू फ्लावर बनेंगे, और यहाँ, यहाँ भी इस प्रकार होगा और यहाँ भी इस प्रकार से होगा। तो जो यंगेस्ट बन रहे हैं वो कहाँ बन रहे हैं, नीचे बन रहे हैं बेस की तरफ, और ओल्डेस्ट कहाँ पे हैं, ऊपर टॉप पर। तो इस प्रकार के जो इन्फ्लोरेसेंसेस को क्या कहा जाता है, साइमोज इन्फ्लोरेसेंस कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का तो करेक्ट आंसर क्या है, बी। और इसके बारे में हमने रेसिमोज और साइमोज इन्फ्लोरेसेंस के बारे में भी देखा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन क्या है अपना, क्वेश्चन नंबर थ्री है, the mature seeds plant such as a gram peas possess no endosperm because. Question आपके पास क्या पूछा है कि जो मैच्योर जो सीड जो होते हैं, ग्राम जो चना, ग्राम के क्या बोल चना और पीस यानी मटर, उसमें एंडोस्पर्म नहीं होता है, क्योंकि ऑप्शन आपके पास है these plant are not angiosperm, gram और पीस जो दोनों ही क्या एंजियोस्पर्म प्लांट में आते हैं, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। ऑप्शन बी क्या है कि there is a not double fertilization, यदि ये एंजियोस्पर्म आते हैं तो इनमें डबल फर्टिलाइजेशन होता है। एंजियोस्पर्म की करैक्टरिस्टिक क्या होती है, उसमें डबल फर्टिलाइजेशन होता है। और ऑप्शन सी क्या दिया हुआ है कि endosperm is not form in them. Option C क्या है कि एंडोस्पर्म इनमें नहीं बनता है, यदि डबल फर्टिलाइजेशन होता है तो इनमें एंडोस्पर्म बनता है। ऑप्शन सी भी गलत है, ऑप्शन बी भी गलत है। ऑप्शन डी क्या दिया है कि endosperm get used up by the developing embryo during seed development. Option D क्या दिया हुआ है, ऑप्शन डी है आपके पास, यानी कि जो सीड डेवलपिंग के दौरान, जो एम्ब्रियो में सीड डेवलपिंग के दौरान जो एंडोस्पर्म है वो एम्ब्रियो के द्वारा मतलब कि यूज कर लिया जाता है।
बीज के विकास के दौरान यानी सीड डेवलपमेंट के दौरान जो एंडोस्पर्म है वो एम्ब्रियो के द्वारा क्या है, यूज़ कर लिया जाता है, यानी उसको अपने न्यूट्रिशन में वो ले लेता है। तो इस प्रकार इनमें एंडोस्पर्म क्या है, नहीं बचता है और इसलिए ग्राम और पीस में एंडोस्पर्म नहीं होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, डी। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और एग्जाम्पल जैसे नॉन एंडोस्पर्मिक या जिनमें एंडोस्पर्मिक नहीं होते हैं, जैसे ग्राम और पीस तो है ही, इसके बाद ग्राउंड नट भी नॉन एंडोस्पर्मिक होता है, यानी इसमें भी एंडोस्पर्म नहीं होता है। ग्राउंड नट, ग्राउंड नट है इसमें, यानी मूंगफली में भी एंडोस्पर्म नहीं होता है। और मोनोकोट का एग्जाम्पल और आप या-, याद रख सकते हैं, मोनोकोट का जो एग्जाम्पल है वो क्या है, ऑर्किड। ऑर्किड भी नॉन एंडोस्पर्मिक होता है। इसमें जो एंडोस्पर्म है वो सीड बनने के दौरान एम्ब्रियो द्वारा न्यूट्रिशन में उपयोग कर लिया जाता है, इसलिए इसमें भी एंडोस्पर्म नहीं होता है। एंडोस्पर्म बनता तो है, लेकिन जो एंडोस्पर्म जो बनता है वो सीड डेवलपमेंट के दौरान एम्ब्रियो द्वारा यूज कर लिया जाता है। तो ऑर्किड, मोनोकोट और ये सारे एग्जाम्पल इसके, ग्राम पीस और ग्राउंड नट किसके एग्जाम्पल है, डाइकोट के। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर क्या है, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, question number four. Question number four क्या दिया हुआ है, roots developed from parts of the plant other than radicle are called. Question क्या पूछा है, यानी कि रूट का रेडिकल के अलावा किस कहीं और से डेवलप होना को क्या कौन सी रूट कहलाती है, यानी कि जो रेडिकल है उसके अलावा पौधे के अन्य किसी भाग से जड़ों को विकसित होना क्या कहलाता है। ऑप्शन आपके पास है टैप रूट्स, ऑप्शन बी है फाइबर्स रूट, ऑप्शन सी आपके पास एडवेंटेशियस रूट्स, ऑप्शन डी क्या है नोड्यूलर रूट्स। तो इसका करेक्ट आंसर होगा एडवेंटेटियस रूट, रूट्स। एडवेंटेटियस जो रूट है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सी, क्योंकि जो एडवेंटेशियस यानी अपस्थानिक जो जड़ जो होती है वो रेडिकल के रेडिकल से ना निकल कर प्लांट के किसी अन्य भाग से निकलती हैं, रेडिकल से ना निकल कर। रेडिकल, रेडिकल और दो चीज़ होती हैं, रेडिकल और प्लेम्यूल। आर फॉर रेडिकल और आर फॉर रूट, यानी R for radicle R for root, इससे किसका निर्माण होता है, रूट का। रेडिकल से किसका निर्माण होता है, रूट का, और प्लेम्यूल से निर्माण होता है स्टेम का। यानी कि रेडिकल से किसका निर्माण होता है, रूट सिस्टम का, और इससे क्या होता है, शूट सिस्टम का निर्माण होता है। और कवरिंग ऑफ जो रेडिकल है, रेडिकल की जो कवरिंग है उसको बोलते हैं कैलियोप्टाइल, उसको बोलते हैं कैलियोप्टाइल। और प्लूम्यूल की जो कवरिंग है उसको बोलते हैं कोलियोराइजा, कोलियोराइजा इसकी कवरिंग को कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या है? B, sorry C. Question number four correct answer क्या है? एडवेंटेटियस रूट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number five. Question number five क्या पूछा है आपके पास? Venation is term use to describe the pattern of arrangement of, यानी कि क्वेश्चन क्या पूछा है कि किसके अरेंजमेंट को वेनेशन कहा जाता है। ऑप्शन आपके पास है फ्लोरल ऑर्गन्स, ऑप्शन बी है फ्लोरल, ऑप्शन बी है flower in inflorescence, option C है beans and veinlets in lamina, option D आपके पास ऑल ऑफ देम। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, बीन्स एंड बीनलेट्स के जो अरेंजमेंट होता है लेमिना पर, उसके अरेंजमेंट को कहा जाता है वेनेशन। वेनेशन का हिंदी अर्थ होता है सिरा विन्यास। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बीनेशन मेनली दो प्रकार के होते हैं। जो बीनेशन जो है NCERT के अकॉर्डिंग दो प्रकार के होते हैं मेनली। एक होता है रेटिकुलेट बीनेशन, एक होता है रेटिकुलेट बीनेशन यानी कि जालिकावत सिरा विन्यास, और दूसरा होता है पैरेलल बीनेशन। दूसरा क्या होता है? पैरेलल बीनेशन होता है यानी कि समानांतर सिरा विन्यास होता है। रेटिकुलेट जो बीनेशन है इस ये जो पाया जाता है ये जनरली पाया जाता है डाइकोट में। डाइकोट जो प्लांट होते हैं उनमें पाया जाता है। और पैरेलल बीनेशन जो पाया जाता है वो पाया जाता है मोनोकोट में। किसमें पाया जाता है? मोनोकोट में पाया जाता है। जो पैरेलल बीनेशन होता है वो इस प्रकार से होता है। सपोज that ये लीफ है, इस प्रकार लीफ है, इसमें क्या है ये मिड रिब है, इसमें क्या है इस प्रकार से सारी क्या है पैरेलल अरेंज होती हैं बीन और बीनलेट्स। तो इस प्रकार होता है पैरेलल बीनेशन। और रेटिकुलेट जो बीनेशन होता है वो इस प्रकार होता है। सपोज that यहाँ पर देखते हैं ये लीफ है और ये, ये इस, इस प्रकार हो गई, तो इसमें इस प्रकार से होते हैं यो, यो इस प्रकार से बने होते हैं। इसमें रेटिकुलेट बीनेशन इस प्रकार से होता है यानी कि जाल सा बना होता है इस प्रकार से। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? C, veins and veinlets in a lamina में जो अरेंजमेंट होता है उसको बोलते हैं बीनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, question number six. Question number six क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन नंबर सिक्स है endosperm a product of double fertilization in angiosperm is absent in the seed of. Question क्या पूछा है कि जो एंडोस्पर्म जो होता है वो डबल फर्टिलाइजेशन यानी एंजियोस्पर्म में डबल फर्टिलाइजेशन के कारण बनता है और ये निम्न में से किसके बीज में एब्सेंट होता है। ऑप्शन आपके पास है कोकोनट, ऑप्शन बी आपके पास ऑर्किड, ऑप्शन सी है मेस और ऑप्शन डी आपके पास कैस्टर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑर्किड। अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में भी देखा था जो मोनोकोट, ये मोनोकोट होता है और इसमें जो एंडोस्पर्म जो बनता है वो सीड डेवलपमेंट के दौरान एम्ब्रियो द्वारा न्यूट्रिशन के रूप में यूज़ कर लिया जाता है। इसको न्यूट्रिशन के रूप में एंडोस्पर्म को यूज कर लिया जाता है। इसमें एंडोस्पर्म एब्सेंट होता है। एंडोस्पर्म बनता तो है लेकिन सीड के द्वारा जब सीड, सीड जो होता है वो जब डेवलपमेंट होता है तो एम्ब्रियो के द्वारा उसको यूज़ कर लिया जाता है न्यूट्रिशन के रूप में। कोकोनट, कोकोनट जो होता है, कोकोनट जो वाटर जो होता है, कोकोनट जो वाटर होता है वो लिक्विड एंडोस्पर्म होता है। क्या होता है? लिक्विड एंडोस्पर्म होता है। जो कोकोनट वाटर को जो हम पीते हैं वो क्या है? एक लिक्विड एंडोस्पर्म होता है। मेज और कैस्टर में भी क्या होता है? एंडोस्पर्म होता है। इनमें भी एंडोस्पर्म पाया जाता है, मेज और कैस्टर में भी। और ऑर्किड के बारे में कुछ बातें और ध्यान रख-, रखनी पड़ेगी आपको। ऑर्किड क्या है? वेट थोड़ा सा। ऑर्किड, ऑर्किड क्या है? एक एपीफाइट प्लांट है। ये क्या है? एपीफाइट प्लांट है। एपीफाइट मीन्स कि वह प्लांट जो किसी अन्य प्लांट पर ग्रो करे उसको क्या बोलते हैं? एपीफाइट, यानी एपीफाइट प्लांट कहलाते हैं। और इसमें एक विशेष प्रकार यानी स्पेसिफिक, इसमें स्पेसिफिक एक रूट प्रेजेंट होती है, स्पेसिफिक रूट प्रेजेंट होती है जिसको कहा कहते हैं वेलामेन रूट, जिसको कहते हैं वेलामेन रूट कहते हैं। मतलब कि ऑर्किड में क्या स्पेसिफिक रूट होती है उसको क्या बोलते हैं? वेलामेन रूट। और वेलामेन जो रूट है ये मॉइस्ट से, ये मॉइस्ट से वाटर एब्जॉर्ब करने में हेल्प करती है। मॉइस्ट से यानी मॉइस्ट यानी आर्द्रता वाले क्षेत्र से वाटर एब्जॉर्ब करने में हेल्प करती है। तो चलिए बढ़ते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन है many pulses of daily use belong to one of the family below. निम्न क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या पूछा है कि दैनिक जीवन में उपयोग होने वाली जो अनेक पल्सेस हैं यानी दालें जो हैं वो निम्न में से किस फैमिली से बिलोंग करती हैं। तो आपको करेक्ट ऑप्शन इसमें लगाना है। ऑप्शन ए क्या है आपके पास? सोलोनेसी, ऑप्शन बी है फेवेसी और ऑप्शन सी आपके पास लीलिएसी, ऑप्शन डी आपके पास पोएसी। सोलोनेसी जो फैमिली होती है इसको बोलते हैं पोटैटो फैमिली, इसको बोलते हैं पोटैटो फैमिली। अधिकांश सोलोनेसी में वेजिटेबल्स शामिल होते हैं, इसमें जो वेजिटेबल्स जो होते हैं उस वे शामिल होते हैं पोटैटो फैमिली में या सोलेनेसी फैमिली में। फेबेसी फैमिली जो होती है, फेबेसी फैमिली इसको हम बोलते हैं पेपिलियोनोइडी, इसको पेपिलियोनोइडी, पेपिलियो, इसको बोलते हैं पेपिलियो इसको पेपिलियोनोइडी फैमिली भी कहा जाता है, फैबेसी जो फैमिली है। और इसी में ही पल्सेस होती हैं, इसको पल्स फैमिली भी कहा जाता है। अधिकांश जो फल पल्स जो होती हैं यानी दालें जो होती हैं, दालें जो होती हैं वो किस में पाई जाती हैं? फैबेसी फैमिली में पाई जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर ग्राम, जो चने की दाल जो होती है ग्राम, और अरहर, अरहर की जो दाल होती है वो अरहर और मूंग। लगभग अधिकांश जो पल्सेस जो होती हैं यानी दालें जो होती है किसमें पाई जाती है? फैबेसी फैमिली में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी फैबेसी। लिलियसी फैमिली जो है इसको बोलते हैं ओनियन फैमिली, लिलियसी फैमिली को बोलते हैं ओनियन फैमिली। और पोएसी फैमिली जो है ये क्या है कि पोएसी फैमिली को बोलते हैं ग्रास फैमिली, ग्रास फैमिली बोलते हैं। और इसमें हमको अनाज मिलते हैं, पोएसी फैमिली में अनाज, अनाज इसमें मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या है? बी फैबेसी। इसमें मेनी पल्सेस डेली जो यूज़ में करते हैं वो प्रेजेंट होती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number eight. Question number eight क्या है? क्वेश्चन नंबर एट क्या पूछा है कि the placenta is attached to the developing seed near the. Question क्या पूछा है कि जो प्लेसेंटा जो होती है वो निम्न में से किसमें अटैच होती है जब डेवलपिंग सीड हो रहा होता है। तो ऑप्शन आपके पास है testa, option B hilum, option C क्या है माइक्रोपाइल, ऑप्शन डी क्या है चाल्जा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हाइलम। हाइलम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो प्लेसेंटा होती है, सपोज ये प्लेसेंटा है, है ना, प्लेसेंटा यहाँ पे आती है और ये जो है प्लेसेंटा इस प्रकार और ये इस प्रकार यहाँ पे आती है, और ये क्या, ये क्या होता है, और प्लेसेंटा यहाँ पे इस प्रकार अटैच होती है। और ये कब ये वाला हिस्सा होता है माइक्रोपाइल वाला सिरा, इसको बोलते हैं चाल्जा सिरा, और इसमें और ये, ये वाला सिरा होता है रेफे वाला सिरा, इसको बोलते हैं रेफे यहाँ पे। और जहाँ पे ये प्लेसेंटा, जो ये प्लेसेंटा अटैच होती है इसको बोलते हैं हाइलम, इसको बोलते हैं हाइलम। और इसको बोलते हैं हम, ये वाला जो ही है ये वो इसको बोलते हैं फ्यूनिकल, इसको क्या बोलते हैं फ्यूनिकल इसको बोलते हैं। ये जो होता है ये क्या है, एंड ये डेवलपिंग सीड के दौरान जो प्लेसेंटा अटैच कहाँ होते हैं, यहाँ पे होती है हाइलम पर। ये चाल्जा वाला होता है, ये माइक्रोपाइल होता है। और इस पूरे को क्या बोलते हैं, इसके यहाँ से इस वाले को, इसको बोलते हैं ओव्यूल। ओव्यूल किस में कन्वर्ट होता है, ओव्यूल किसमें कन्वर्ट होता है, सीड में। और जो ये वाला हिस्सा होता है, ये वाला, ये वाला, ये होता है आउटर इंटेगुमेंट यानी टेस्टा। ये वो क्या होता है आउटर, ये क्या होता है आउटर आउटर इंटुगमेंट होता है यानी टेस्टा होता है, इनर जो होता है इनर इंटुगमेंट, इसको बोलते हैं टेगमेन। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या है? बी, हाइलम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर क्या है अपना, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिया हुआ है? Which of the following plants is use to extract to blue dye. Question क्या है, निम्न में से किस प्लांट से हम ब्लू डाई को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं यानी प्राप्त कर सकते हैं। ऑप्शन क्या है आपके पास? ट्राइफोलियम, ऑप्शन बी है इंडिगोफेरा, ऑप्शन डी है ल्यूपिन और ऑप्शन डी क्या है आपके पास? केसिया। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, इंडिगोफेरा से हम ब्लू डाई को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और इंडिगोफेरा को किस फैमिली का प्लांट है? ये फेबेसी फैमिली का प्लांट है। फेबेसी, ये फेबेसी फैमिली का प्लांट है। और ट्राइफोलियम क्या है? ट्राइफोलियम के बारे में आपको याद रखना है, ये एक फूडर होता है। फूडर मीन्स चारा, ये भी एक फेबेसी फैमिली का प्लांट होता है जो ट्राइफोलियम है। और ल्यूपिन, ल्यूपिन जो होता है इसको यूज करते हैं ऑर्नामेंट प्लांट्स में। ऑर्नामेंट प्लांट्स में ल्यूपिन को यूज किया जाता है। ऑर्नामेंट्स प्लांट्स में सजावटी प्लांट में इसको यूज किया जाता है। और ये भी किससे? फेबेसी फैमिली से ही। और केसिया, केसिया को स्पाइसी और ऑर्नामेंट के रूप में भी यूज किया जाता है। और केसिया भी कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? फेबेसी फैमिली से। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या है? बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना? Question number ten. Question number ten का है match the following and choose the correct option, यानी कि कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को मिलाना है और करेक्ट ऑप्शन को अपन को चूज करना है। सबसे पहले बात करते हैं ए, बी और सी, यहाँ पे हम लिख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट वाले की, without fertilization. Without fertilization means कि वह फ्रूट जो विदाउट फर्टिलाइजेशन के बढ़ते हैं उनको क्या बोलते हैं? पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स बोलते हैं। तो फर्स्ट किससे हो जाएगा? बी वाले से। बी वाले से क्या है? फर्स्ट। अब बात करते हैं न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में इनमें से किसको उपयोग किया जाता है? ओव्यूल, एंडोस्पर्म या एल्यूरियन लेयर। एल्यूरियन जो लेयर जो होती है ये होती है प्रोटीनियस लेयर और इसको न्यूट्रिशन में उपयोग किया जाता है। तो सेकंड का क्या हो गया? ए वाले से। तो ये किससे? ए वाले से। अब बात करते हैं डबल फर्टिलाइजेशन। डबल फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है एंडोस्पर्म, क्योंकि जब एक फर्टिलाइजेशन जो होता है, फर्स्ट फर्टिलाइजेशन जो होता है उससे क्या बनता है? जाइगोट, उससे बनता है जाइगोट यानी टू वन स्ट्रक्चर बनती है। और जब डबल फर्टिलाइजेशन यानी जब मेल गैमेट जो पोलर न्यूक्लियाई जो होते हैं एम्ब्रियोसेक में, उससे जब फर्टिलाइजेशन करता है उसको बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, और उससे क्या निर्माण होता है? एंडोस्पर्म का। तो थर्ड किससे होगा? डी वाले से। ये किससे? डी वाले से। अब बच क्या गया? सीड। सीड से क्या हो गया? ओव्यूल। तो सी वाले से क्या हो गया? फोर्थ।
तो ए किससे? सेकंड वाले से। ए सेकंड किसमें दिया हुआ है? बी और डी में ए सेकंड दिया हुआ है। तो ए ऑप्शन ए और सी तो गलत हो गए, यानी रॉन्ग हो गए। ऑप्शन और बी किससे? फर्स्ट वाले से। तो बी किसमें, फर्स्ट किसमें दिया हुआ है? बी वाले ऑप्शन में। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। जो ये पार्थेनोकार्पी है, पार्थेनोकार्पी जो है, पार्थेनोकार्पी जो वर्ड दिया था वो दिया था एफ, इसको दिया था एफ नॉन ने। एफ नॉन ने ये वर्ड दिया था पार्थेनोकार्पिक, एफ नॉन ने वर्ड दिया था। और फर्टिलाइजेशन के बाद जो एम्ब्रियो में फर्टिलाइजेशन के बाद जो ओव्यूल्स जो होता है वो कन्वर्ट होता है सीड में। ओव्यूल से क्या बनता है? सीड बनता है। और जो ओवेरी जो होती है उससे क्या बनता है? ओवरी से बनता है फ्रूट, ओवरी से बनता है फ्रूट बनता है। तो आज के ये थे टेन क्वेश्चन जो कि आज हमने डिस्कस किए, जो कि morphology of flowering plant के थे। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Bioment byte को जरूर सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए और ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो होगी एनाटॉमी ऑफ flowering plant के चैप्टर के ऊपर।